लीवर की सफाई करने का इससे सस्ता और अच्छा उपाय कहीं मिले नहीं सकता नमस्कार दोस्तों स्वागत है रोगन उसार में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपोर्टनेट वीडियो के साथ है जिया दोस्तों हमारा खान पान और लाइफ इस्टाइल इतना बिगड़ा हुआ है कि हेल्थ प्रॉब्लम से घिरे रहना अब आम बात हो गई है हर समय हाई बेपी हाइट अटेक डाइबिटीज का होना बहुत ही बड़ी बात होती चली जा रही है पहले लोगों को बुढ़ा पे ये ज़्यादा उम्रका होने पर भी समस्याएं अपनी चमेर्ट में लेती थी लेकिन आज कल के युवा भी इससे बज़ना ही पाते इसलिए लीवर को साफ रखना बेहाद ही जरूरी है जैसे कि आप किड़नी को साफ रखते हैं किड़नी को स्वस्थ रखते हैं और किड़नी डिटॉक्स करने के लिए आप कई तरीके अपनाते हैं जिससे किड़नी में इंफेक्शन ना हो किड़नी फिलियोर की समस्या ना हो इसी तरह आपको लीवर को भी साफ करना चाहिए दोस्तों हमारे पेट का स्वस्त अगर ठीक ना रहे लिवर हमारे दूसरा सबसे बड़ा अंग होता है और सबसे महतपूर अंग है इसके कई कारे भी होते हैं जैसे सरी से टॉक्सिंस को बाहर निकालना एंजाइम और पित का निर्मार करना जो की भोजन को पचाने में पोसक तत्तों को फैट से परिवर्थित करना जिया दोस्तों लेकिन अगर ये सब प्रक्रिया ना हो तो हमारे सरी में गंभीर बिमारिया भी हो सकती हैं इसलिए इसे तरीकों को अपना कर कुछ खास तरीकों को जो की बहुत आसान है इससे आप लीर की सफाई कर सकते हैं जो साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दवाने के साथ ही आल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मुबाइल पर मिल जाए इसके लिए आल नोटिफिकेशन को जर जीवित करने में माद करती है इसके लिए एक चौथाई चमच हल्दी पाउडर और एक गिलास पानी में इसे मिला लें अब इससे उबाल कर दिन में दो बर पीए इससे लिवर साफ रहेगा और इसे स्वस्त रखने में मदद मिलेगी इससे बीमारियों का खत्रा भी कम होग हैं इसमें कई तरह के क्लेंजिंग कंपाउंड होते हैं डाइट में हरी सब्जों को सामील कर लेवर को हल्दी रख सकते हैं नमबर तीन सेब दोस्तों रोजाना एक सेब का सेवन लेवर को स्वस्त बनाया रखने के लिए बहुत ही चरूरी होता है दरसल यह प्यक्टिन का इक समरीद स्वरोत है जो पाचन प्राणाली और कोलिस्ट्रॉल में से फिसाकत पदार्थों को निकाल कर लेवर को साफ करने में में मेरत करता है नंबर चार लैसुन जीहां दोस्तों लैसुन के खास गुड़ के कारण ही इसे खाने में यूज किया जाता है गारली के लेव तो अखरोट में एमिनो एशिट उच्छ मातरां पाए जाते हैं जो विसागत पदार्सों से छुटकारा दिलानी में मात करते हैं इसके अलावा इसमें गुटा थियोन और ओमेगा थिरी फैटी एशिट भी मौजुद होता है जो प्रकृति रूप से लीवर को साफ कहने में प्रक्रिया को बढ़ावा देता है रोजाना एक मुठी अखरोट चबा कर खाना फायदेमंद हो सकता है यह इमुनिटी बढ़ाने में भी सहायता करती है